इस वीडियो में मैं simple conversation करूँगा क्योंकि मैं जानता हूँ कि आप सभी को अभी need है एक motivation की लेकिन again मैं आप सभी को प्रेरित करूँगा कि आप सभी stock market की दुनिया में आए और अपना खुद का एक secondary income create कर सके बीना किसी दिक्स के जी हाँ ये possible है Hello friend, welcome to SM4U आगे बढ़ने से पहले SM4U को सब्सक्राइब करें और डिस्क्रिप्शन में प्वारेड लिंक से आप हमसे जूर सकते हैं Instagram और Telegram से दोनों लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है अगर आपको stock market में रूची है आपना income, धेर सारा पैसा या फिर secondary income भी कह सकते हैं आपना चार है कि हम खुद का stock market में लगा के एक income create कर सके वो भी बिना रिक्स के तो ये वीडियो आप full watch करिएगा इन तक फिर आप लास्ट में आप अपना comment section में जाके आप अपना सुछाओ दीजिएगा कि आपको ये वीडियो कितना ज्यादा helpful हुआ सबसे पहले आपको ये जानने के जुदत है कि एक देश की economy कैसे आगे होती है या कैसे डेवलप होती है अगर हम कुछ example के साथ आपको समझाने की कोसिस करें अगर हम USA की बात करें तो वहां की 75% जनता इंवेस्ट करती है यहां यह सही है 75% से ज्यादा जनता इंवेस्ट करती है इसलिए वहां की company उसाथ बहुत सारा पैसा होता है तो वह company उस पैसे को यूज करती है जाहिर सी बात है अगर शेयर मार्केट में कोई भी पैसा company listed है उसमें अगर पैसा लगा रहे है तो वह company अपना manufacturing करेंगी वह अपना manufacturing का काम करेंगी फिर वह अपना पूरा समान को जितना भी मतलब वह manufacture की है जो जो भी चीजे बनाती है वह अपना sale करेंगी all over world में फिर उसके बाद वह अपना export को बढ़ाते रहेगी इसलिए उस company को profit होता है अगर वह company को profit हुआ तो आपका भी लगाया हुआ पैसा profit में होगा मेरी बात को गौँ से समझेगा अगर मैं अगर नहीं समझ पाए तो आप comment section में जाके बताएगा मैं इस वीडियो को दुबारा से आपको समझाने की कोशिस करूँगा लेकिन यह इंट्रो है इसमें ज्यादा कोई समझने की नीड नहीं है क्योंकि मैं आपको बस प्रेडित के पास जाना पड़ेगा लोन लेने के लिए तो मतलब अपना bank जो है वो फर्मिल्टी अदा करेगी तो फ्रमिल्टी करेगी क्योंकि हां कि जणता है वह डरती है stok Market में आने के लिए वो रिकस है यह तो मानते हैं कि इसलिए वो लोग डरते है कि लिकिन अगर इसी को बुद्धिमानी से काम किया जाए उस क conception में एक साल में कितना रिटर्न धिया है व कमपनि किस किस बेसिज क्या करती। लाइक ऐसा ही उस company का पूरा fundamental अगर हम जान लेंगे तो उस company में invest करना और उस company से profit लेना बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा चांस रहता है यह 100% आप मान के चलते हैं कि आपको profit ही होगा लाइक अगर हम कोई एक company जैसे अगर इलाइस में आप उनका share purchase कर रहे हो तो definitely आपका यह share जरूर profit में होगा कभी घटे में नहीं होगा इस वीडियो को बनाने का मेरा सिफ एक उद्देश है पहला यह कि हम आपको stock market में इंटर करवा सके दूसरा आपको यह बता सके कि यह आपका fundamental clear कर सके कि stock market के दिया में आ आपको कितना risk है और कितना profit है मतलब कितना फायदा है और कितना नुकसान है अगर हम एक सब्द में आपको संधाने कोशिस करें अगर आपने किसी company में पैसा लगाया है अगर उस company को profit हुआ तो आपको भी profit होगा अगर उस company को घटा हुआ तो आपको भी घटा हुआ सिंपल अगर इसी को हम अगर बुद्धिमानी तोर से बुद्धिमानी से अगर काम करेंगे बताया है मैंने भी पीछे बताया है कि उसका सारा अब बताया में तोर इसका अनलेसिस पूरा करेंगे तो हम में कभी घटा नहीं होगा लेकिन यह जो बात हुआ यह एक्सपर्ट लोक के लिए हैं तो हम इसक नहीं करता हैं हम पुरा जीरो लेवल से लेके हाई लेवल तक लेके जाने वाले हैं मैंने पीछे एक इंट्रो डाल यह लिए हम आप लोग को अपना बात करें तो हम एंजल ब्रोकिंग में यूज करते हैं इनका सर्वी बहुत ही ज्यादा एट्रेक्टिव है मुझे बहुत ही ज्यादा प्रसंद आया है मैं इनको पिसले तीन साल से यूज कर रहा हूं मैं आपको भी सलाद होगा कि आप एंज इएल ब्रोकि में ही एकाउंट खोलें क्योंकि आपमें настро करेंगे तो आपको भी ज्यादा सम आजीं होगी समझने में और हमको भी ज्यादा समझाने में आपको आसानी होगी इस वीडियो में हम केसी कंपनी को लेकर आपको उसकी फंडएमेंटल क्लियर करने की कोशिश क करेंगे और हाँ पहले हम एक वीडियो और अपलूड करेंगे जो कि एकाउंट ओपन करने पर बैसिस रहेगा उसे आप फुल वाच करेंगा और इससे भी वाच करेंगा ताकि आपको motivation मिलेगा उसे मिलेगी आप कमेंट सेशन लो जाके कमेंट करेगा कि ये वीडियो आपको कितना अच्छा लगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में